नमस्कार दोस्तों, इस विडियो में श्रीमत भगवत गीता के 18 अध्यायों और 700 शलोकों को आज की पीडियों के प्रत्येक मनुष्य के लिए, चाहे वो कोई भी हो उसके करीर में, जीवन में, रिष्टों में, उसके प्रत्येक समस्याओं का समाधान करने के लिए कैसे भग अगवत गीता का उपयोग किया जा सकता है, ये बताया गया है। दोस्तों, यहां पूरे 18 अध्यायों को शामिल किया गया है और हर एक अध्याय की शुरुआत से पहले मैं आपको बताऊंगा कि उससे आपको क्या सीखने को मिलेगा। फिर उस अध्याय को बहुत ही आसान भाशा में आपको समझाया जाएगा और उसके बाद उससे होने वाले हमारे जीवन में सभी अच्छे परिणामों के बारे में आपको बताऊंगा। मित्रों, अगर आप सोचते हैं कि भगवत गीता में सिर्फ ये लिखा है कि भगवान की पूजा कैसे करते हैं तो आप गल जीने वाले प्रत्येक व्यक्ति के लिए उपयोगी है। ये गीता हमें सिखाती है कि इस दुनिया में सपने कैसे पूरे किये जा सकते हैं, हमारी परसनालिटी कैसे बनती है, कैसे पॉजिटिव एनरजी बनाई जा सकती है, खूसी क्या होती है, बड़ी-बड़ी प्रॉब कैसे बना जा सकता है, और भी ना जाने, बहुत कुछ। जीवन के इस सफर में हम सभी अपने सपनों को पूरा करने की इच्छा रखते हैं, और ये सच है कि हम सब कुछ अच्छी तरह से पाना चाहते हैं, हर कोई अपने करियर में तेजी से आगे बढ़ना चाहता है, और कर रोडपती बनने का सपना देखता है, हम सभी अपने जीवन में बहुत कुछ सीखना चाहते हैं, और जीवन के हर पहलूओं को समझने की कोशिश करते हैं, ये गीता हमें जीवन जीने का सही तरीका बताती है, हमें ये जानने में मदद करती है कि मरने के बाद हमारे साथ क्य क्या होता है और ये भी बताती है कि ब्रह्मांड कैसे बना है और भगवान के अस्तित्व की गारंटी कैसे है क्या हम पुनर जन्म लेते हैं क्या ये जीवन रियल है या एक भ्रहम लेकिन क्या हमने ये सोचा है कि हमारे सपनों को पूरा करने के लिए हमें बिना थके बिना किस मार्ग दर्शन के बिना सही दिशा के सफलता मिल सकती है। क्या हमारा मोटिवेशन इतना मजबूत होना चाहिए कि हम कभी हार ना माने। हमने कई बार देखा है कि हम जब कभी किसी मोटिवेशनल विडियो को देखते हैं तो हमारा जोश तो बढ़ जाता है। लेकिन जैसे जैसे हम अपने कर्मों में लग जाते हैं, तो वही हमारा उत्साह ही कहीं गायब हो जाता है। हमें अकेले काम करते समय मोटिवेशन की कमी महसूस होती है, तो इसलिए ये विडियो लंबा हो सकता है। लेकिन यदि हम इसमें दिये गए रहस्य को समझ ले, तो हमें किसी और मोटिवेशनल विडियो की तलाश करने की आवशक्ता नहीं होगी, और हमें अपने उस लक्ष की और बढ़ने में मदद मिलेगी, जिससे हमें अपने जीवन में प्राप्त करना है। लेकिन ये समझने के लिए हमें ध्यान पूरवक बैठ कर इस विडियो की बातों को सुनने और समझने का समय देना होगा। और अगर आप इस विडियो को बीच में छोड़ कर जाना चाहते हैं, तो कृपया कर आप इसे स्किप कर दें, क्योंकि अधूरा ग्यान ग्यान नहीं होने से भी ज्यादा खतरनाक हो सकता है। और भगवान श्री कृष्ण ने गीता में कहा है, कि हमें किसी को जबरदस्ती गुप्त ग्यान नहीं देना चाहिए। तो दोस्तों, इस सवाल का जवाब दीजिए, इस प्रिथवी पर जो ना केवल हमारी, बलकि ब्रह्मांड की वर्तमान और भविश्य की सबसे महान मोटिवेशनल स्पीकर है, उनका नाम क्या है? हाँ, यही सच है, वो है भगवान श्री कृष्ण, महाभारत के युद्ध के मैदान में भगवान श्री कृष्ण आज की तारीख से ना जाने कितने ही युगों पहले एक ऐसा ग्यान दिया था, जो आज 21 वी सदी की दुनिया के लोगों की लाइफ स्टाइल पर एकदम सही बैठता है, और यह जान करके बड़े बड़े लोग रीसर्च करने वाले हैरान हो जाते हैं, कि ऐसा कैसे हो सकता है कि उस महाभारत के युद्ध के मैदान में दिये गए ज्यान को पढ़कर महात्मा गांधी, आलबर्ट आइंस्टाइन, अनिबे सेंट, सुनीता विलियम्स और स्वामी विवेकानंद और ना जाने कितने लोगों ने अपना जीवन बदल लिया। दोस्तों, इस भगवत गीता के ग्यान में ही एक दुखी और हारे हुए धनुष नीचे गिरा देने वाले अरजुन को महाभारत के युद्ध से पहले ही युद्ध का सर्वश्रेष् के सामने अर्जुन की तरह खड़े हैं और आपके लिए भी एक अद्वितिय गीता का ग्यान उपलब्ध है और ये आपका अधिकार है कि आप उसे समझे और अपने जीवन में उसका मार्गदर्शन करें। भगवत गीता के अद्वितिय ग्यान को समझ कर आपको ये स्कृत में भले लिखी गई है लेकिन उसका अनुभव आपको हिंदी, इंग्लिश और अन्य भाशाओं में भी मिलेगा। मैं आपको इस अद्वितिय युद्ध के मैदान कुरुक्षेत्र में लेके जाऊंगा और यहां आपको समझा दूंगा कि आखिरकार क्यों भगवा अपना ज्यान देने का निश्चे किया था। तो चलिए, हम कुरुक्षेत्र के युद्ध मैदान में हैं, जहां पर पांडव और कौरव युद्ध के लिए तैयार है। और यही से भगवद गीता का पहला अध्याय शुरू होता है। और इस वीडियो से आपको कुछ भी सीखने को मिल रहा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल नोटिफिकेशन आइकन को आल पर सेट कर लिजिए। तो फिर चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, इस पहले अध्याय से हम सीखते हैं क जो हमें आगे बढ़ने से रोकती हैं। चाहे हमारे पास ग्यान का बहुत बड़ा भंडार हो, हमारे पास काबिलियत हो, लेकिन फिर भी हम सही फैसला नहीं ले पाते और हमारे कार्य में सफलता नहीं मिल पाती। इसके साथ ही हम जानेंगे कि कैसे सपनों को हकीकत में बदलने के लिए मानव कैसे परिवर्तित हो सकता है। कौरवों में दुरियोधन के मन में खुशियों की अनगिनत उम्मीदें थी, उसके पास बड़ी सेना थी, उसके पास गुरु द्रोणाचारे और गुरु जैसे महान योद्धा थे। पांडवों की सेना में अरजुन, भीम और पांडवों के पांचों भाईयों के साथ भगवान कृष्ण भी थे। अब ये युद्ध पूरी तरह से परिवार के बीच होने वाला युद्ध बना हुआ था। पांडव और कौरव दोनों एक ही बड़े परिवार के थे और इसके बावजूद हर किसी में जितने का इरादा था। भगवान श्री कृष्ण के साथ अरजुन ने अपनी सेना को सामने लाकर खड़ा किया ताकि वो देख सके कि उसको किन-किन लोगों को मारना है। इस भगवान कृष्ण ने अरजुन के रत को मैदान के बीच में ले आए। वहां कुरुक्षेत्र के युद्ध मैदान में कौरवों की सेना में अरजुन के सामने दादा भीश्म और गुरुद्रोनाचार्य खड़े थे। और गुरुद्रोनाचार्य ने ही अरजुन को तीर अर्जुन ने युद्ध के मैदान में जिधर देखा, वहां दोनों ही और परिवार वाले और गुरुओं के शिश्य ही नजर आ रहे थे। गीता के इस पहले अध्याय से हमें ये सीखने को मिलता है कि वास्तविक सोच कैसी होती है। अर्जुन ने के लिए मैदान में धनुष उठाने की कला को सिखाने वाले गुरु द्रोनाचार्य के शिश्य थे। लेकिन वे अपने लगाव के कारण कर्म का सही फैसला नहीं ले पा रहे थे। इससे हमें ये सीखने को मिलता है कि जब हम जीवन में आगे बढ़ने के लिए तयार होते हैं तो हमें अपने लगाव को खुद से दूर रखना चाहिए। मित्रों, आप इसे इस तरह से समझ सकते हैं। मान लीजिए, आपका दिल से किसी व्यक्ती से गहरा प्यार है। लेकिन वो व्यक्ती आपके प्यार को समझने का मन नहीं रखते। इस बदले में आपको उसके प्रेम को प्राप्त करने के लिए मोहित नहीं होना चाहिए। क्योंकि लगाव किसी भी रूप में हानिकारक हो सकता है। जब तक ये लगाव है, तब तक आप अपने आत्मा के धर्म को पूरा नहीं कर सकते। गीता का दूसरा अध्याय सांख्य योग यानी की पुरुष प्रकरती का विशलेशन करना, मनुष्य पांच संख्या से बना है, आग, पानी, मिट्टी, हवा, अंत में मनुष्य इसी में मिल जाता है। भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को बताया कि जीवन में सबसे बड़ा योग कर्म योग है। भगवत गीता के दूसरे अध्याय से हमें emotional stability, आत्मा, मृत्यू, पुनरजन्म और decision making के बारे में सीखने को मिलता है। यहां हमें गुसे के सबसे बड़े कारण और उनके समाधान के बारे में भी बताया गया है। जब अर्जुन ने युद्ध करने से मना किया, तो सारती श्री कृष्ण ने कहा, हे अर्जुन, ये तुम्हें अचानक से क्या हो गया है। तुम जैसे महान युद्धा के मुह से ऐसी बातें शोभा नहीं देती, इसलिए अपने इस मन की कमजोरी को छोड़ कर युद्ध के लिए फिर से खड़े हो जाओ। इस पर अर्जुन ने कहा कि इस युद्ध से बहतर है कि मैं एक भिखारी बन जाओ। क्योंकि मेरे पास यहां तक तो अपनी जिंदगी का कोई अहम मकसद ही नहीं है, मेरे पास सही और गलत का ग्यान नहीं है, इसलिए मैं आपसे मार्गदर्शन मांगता हूँ। श्री कृष्ण मुस्कुराए, क्या कोई इनसान उनसे कुछ मांग सकता है और वो नहीं देंगे। यहीं से शुरू होता है भगवत गीता का ग्यान, जिसे आपको भी अर्जुन की भावनाओं को जानना और समझना चाहिए। श्री कृष्ण अर्जुन को बोले, क्या तुम अचानक से डर रहे हो। तुम्हें डरना नहीं चाहिए क्योंकि ये लोग तुम्हारे मारने से ही मरेंगे और तुम्हें ही उन्हें मारना होगा। इन सब लोगों का पिछले जन्म से और आगे के जन्म के साथ कोई संबंध नहीं है। वे तुम्हारे जैसे अनादी है। इसलिए जैसे कि तुम अपने पुराने कपड़े बदल कर नए पहनते हो, वैसे ही आत्मा शरीर को छोड़ देती है। हे अरजुन, तू किसी मरे हुए इनसान को जीवित नहीं कर सकता, क्योंकि जीवन और मृत्यू का नियंत्रण सिर्फ मेरे पास है। तू तो उनकी मौत का सिर्फ एक कारण है, और ये लोग मरने के बाद भी मेरे ही पास आएंगे। क्योंकि वे शरीर नहीं हैं, वो तो आत्मा है। और आत्मा को किसी भी तरीके से नश्ट नहीं किया जा सकता। आत्मा अगले जन्म के लिए इस शरीर को त्याग देती है, जिस प्रकार तू अपने पुराने कपड़े बदल कर नए पहनता है। इसी तरह से जैसे कोई कचुआ खुद को खुद में ही समेट लेता है, वैसे ही मनुष्य अपनी इच्छाओं को वश में कर लेता है। जो व्यक्ति अपने मन की सभी इच्छाओं और कर्मों के परिणामों को सोचना छोड़ देता है, वही स्थिर बुद्धी कहलाता है। जिसके मन से हर प्रकार का डर, भावना और क्रोध खतम हो जाता है, वही मनुष्य शांत रहता है। जब हम अपनी इच्छाओं को पूरा करने के बारे में सोचते रहते हैं, तो हमें वो इच्छाएं अच्छी लगने लगती है। तो हमें उन इच्छाओं को पूरा करने का मन करता है और जब उन इच्छाओं को पूरा करने में कोई रुकावट आती है तो हमें गुस्सा आ जाता है और गुस्से में हम खुद को खो देते हैं और फिर हम अपने कर्म और धर्म को भूल कर अपनी स्थिती से नीचे गिर जात उसका अंतर्मन शुद्ध रहता है और उसके दुख का अंत हो जाता है और जब उसके सभी दुख समाप्त हो जाते हैं तो उसकी बुद्धिस्थिर हो जाती है लेकिन जिसकी इच्छाएं और कामनाएं उसके मन से नहीं जाती है वो मनुष्य कभी शांत नहीं हो पाता और इसी भी दिशा में ले जाने की छूट मिल सकती है। स्थिर बुद्धी वाले प्राणी समुद्र की तरह स्थिर रहते हैं। और इसी प्रकार के जीव मृत्यू के बाद मेरी शरण में आते है। मित्रों, अब हम इस अध्याय के वास्तविक्ता पर आते हैं और आप में से कई लोग होंगे जिन्होंने अपने प्रिये जनों को खो दिया है। और आज तक आप लोगों में से जिन्होंने भी अपने प्रिये जनों की मृत्यू का दुख नहीं जहला है। उन्हें यह जान ल कराया है कि हमें अपने जीवन से पहले भी हम इस संसार में मौजूद नहीं थे और मृत्यू हो जाने के बाद भी नहीं रहने वाले हैं और इसलिए हमें मौत का डर नहीं होना चाहिए इसका कारण ये है या तो हम परमात्मा में हमेशा के लिए मिल जाएंगे या हमारा पुन जलस्कित का नियम भी है और आपको समरण रहे कि हम कोई शरीर नहीं है हम तो केवल आत्मा है और उस परमात्मा के अंश है और अगर हमें बनाने वाला इश्वर है तो हमें उनमें ही मिलने का प्रयास करना चाहिए उनमें ही लीन हो जाना चाहिए ये संसार तो एक भ्रम है जिससे उस परमात्मा ने बनाया है। हमने देखा था कि अरजुन निर्णय लेने में असमर्थ थे। जब भी हम कोई निर्णय लेते हैं, तो एक और हमारा मुँ होता है, और दूसरी और हमारा वास्तविक कर्म होता है। और इस खेल में हम वो नहीं कर पाते हैं जो हमारा असली काम होता है। और जो हमें जीवन में सफलता के मार्ग पर आगे बढ़ने में मदद करता है। इससे हम एक एक एक्जैम्पल से समझते हैं। मान लीजिए, आपको अपने घर से दूर कहीं किसी और शहर में, शिक्षा के लिए या नौकरी के लिए या अपने किसी लक्ष को पूरा करने के लिए जाना पड़ रहा है, तो आपको अपने परिवार का मोह तो छोड़ना ही पड़ेगा। इसी तरह से आपको प्रतियक निर्णे में ये ध्यान रहे कि आपके मोह और आपके वास्त्विक कर्म में कौन ज्यादा महत्वपूर्ण है। इसके पश्चात हम चर्चा करेंगे कि हमारी समस्याओं का सबसे बड़ा कारण क्या है और उनका मुख्य समाधान क्या है। मित्रों, हमारे दुखों का सबसे महत्वपूर्ण कारण है हमारे खुद की इच्छाओं के बारे में विचार करना, जब हम अपनी इच्छाओं के बारे में सोचते हैं, तो वक्त बीतने के बाद हम उन्हें पूरा करने की कोशिश करते हैं, और जब ये कोशिशیں असफल हो ज तो फिर आप अपने जीवन के बाकी हिस्से में सच्ची खुशियों को कैसे प्राप्त कर सकते हैं। आप हमेशा अपने आपको समस्याओं से घिरा हुआ ही पाएंगे। क्योंकि ये दुनिया तो केवल आपकी खुद की छाया ही तो है। अब आप सोच सकते हैं कि जीवन में कोई इच्छा नहीं रखने से सफलता कैसे हो सकती है। कैसे आप अपना नाम कमा सकते हैं। इसके बारे में भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि सबसे पहले आपको अपने कर्म को पहचानना होगा। यानि आपके लिए वो क्या करना जरूरी है जो आपको अपने लक्ष की प्राप्ति में सहायक होगा। और इसके बाद सफल होने की उमीद या असफल होने का भय दिल में पैदा नहीं किये बिना अपने कार्य को कैसे करे। क्योंकि आपको लगेगा कि ये कार्य मैं नहीं बल्कि स्वयम भगवान कर रहे हैं और इसी प्रकार आपकी हिम्मत भी कभी नहीं टूटेगी क्योंकि आपको ये लगेगा कि आप खुद नहीं बल्कि परमात्मा कर रहे हैं तीसरा अध्याय, कर्म योग, भगवत गीता के तीसरे अध्याय में हम ये जानेंगे कि कौन सी दो चीजें हैं, जो हमें इस दुनिया में सफलता प्राप्त करने में मदद कर सकती हैं, हम इसमें ये भी समझेंगे कि हम क्या हैं, और कैसे हम अपने मन को नियंतरित कर सकते हैं, हम अपनी बुरी आदतों को कैसे चोड़ सकते है और अपनी मनचाही मनजिल कैसे प्राप्त कर सकते है अरजुन ने पूछा, क्या ग्यान कर्म से ज्यादा महत्वपूर्ण है आप तो सन्यासी बनने की बात कर रहे हैं, लेकिन फिर भी युद्ध करने की सलाह दे रहे हैं। कृपया बताए, मैं ग्यान का मार्ग चुनू या कर्म का मार्ग। श्री कृष्ण ने उत्तर दिया, इस संसार में मैंने खुद दो प्रकार के योग दिये हैं। एक है ग्यान योग और दूसरा है कर्म योग। तुम मनुष्य हो और तुम अपने शरीर के कर्मों को पूरी तरह से छोड़ नहीं सकते। तुम्हें हर दिन काम करना ही पड़ेगा, जैसे कि तुम्हें खाना खाना है और सांस लेना है। और अगर तुम अपनी इच्छाओं को किसी भी प्रकार से रोकने की कोशिश करोगे, तो तुम्हारे मन में कभी भी ये संदेह नहीं होने वाला कि तुम अपनी इच्छाओं के बारे में नहीं सोचोगे। इसका अर्थ है कि तुम से जाने अंजाने में कर्म तो हो ही जाएगा क्योंकि तुम मनुष्य ही तो हो तो तुम अपने धर्म से भी बंदे हो इसलिए तुम्हारे लिए सन्यास के रास्ते की जगह कर्म का रास्ता ज्यादा सही है मतलब ग्यान योग या सांख्य योग की जगह कर्म योग उचित होगा इसलिए तुम ये सोचो कि ये काम तुम नहीं कर रहे हो बलकि तुम्हारा शरीर प्रकृती का गोलाम होकर कर रहा है फल की इच्छा किये बिना अपना कर्म योग को करो क्योंकि अगर तुम अपने आपको स्वयम के कर्म का करने वाला नहीं मानोगे तो मैं तुम्हारा करता बनूँगा और जब मैं तुम्हारा करता बनूँगा तो तुम्हें बिना मांगे ही वो सभी सुख सुविधाएं दूँगा जिसकी तुम्हें जरूरत होगी अगर तुमने बिना मेहनत किये ही सुख सुविधाओं और राज्य का भोग किया तो तुम एक चोर की भांती हो जाओगे और तुम कभी परमात्मा यानी कि मुझ से नहीं मिल पाओगे मुझ में लीन नहीं हो पाओगे जिस तरह से महान लोग खाने के लिए नहीं बल्कि जीने के लिए खाते हैं उसी तरह से तुम भी परिणाम के लिए नहीं बल्कि भलाई के लिए युद्ध करो हे अरजुन तुम मनुष्य में सबसे बड़े हो इसलिए जैसा तुम करोगे ठीक वैसा ही तुम्हारी संतान या आने वाली सभी पीडियां करेंगे अरजुन तुम मुझको ही देख लो मैं तो भगवान हूँ मुझे भला किसी काम को करने की क्या आवश्यक्ता है पर मैं इसलिए अपना काम करता हूँ क्योंकि मनुष्य की आत्मा मेरा ही तो एक छोटा सा हिस्सा है और जैसा मैं करूंगा वैसा ही फिर मनुष्य करेगा और इस तरह से तो पूरी स्रिष्टी ही नश्ट हो जाएगी कोई अगर तुम्हारा साथ भी ना दे या तुम्हारी बुराई भी करे तो तुम उनको बिना कुछ कहे सिर्फ अपना कर्म करते जाओ और ऐसा करने पर वो मनुष्य भी कुछ समय बाद तुम्हारे जैसा ही करना शुरू कर देगा जो मनुष्य ये सोचता है कि वो कर्म खुद कर रहा है उससे बड़ा मुर्ख और दुखी इस दुनिया में कोई नहीं है और ग्यानी लोगों के द्वारा ऐसे मुर्खों पर कभी ध्यान नहीं देना चाहिए इसलिए हे अरजुन तू भी अपने आप को इस कर्म के बंधन में ना बांध कर बिना किसी आशा के, दया के और पश्चताप के इस युद्ध को लड़ हे अरजुन, खुद का धर्म और कर्म, दूसरों के धर्म और कर्म से ज्यादा अच्छा और बड़ा समझा जाना चाहिए भले ही हमारे द्वारा खुद के धर्म और कर्म के पालन करने में कोई कमी या कसर क्यूं न रह गई हो अरजुन ने फिर से पूछा कि अगर मनुष्य परमात्मा का अंश है तो उससे गलतियाओं क्यों हो जाती है और वो बुरे काम क्यों करता है भगवान श्री कृष्ण बोले कि मनुष्य शरीर भोग विलास करना चाहता है क्योंकि उसकी प्रकृती वैसे ही है जैसे अगर उसकी कामना पूरी नहीं होती तो वो गुस्से में आ जाता है और जिस तरह धुएं की वजह से आग दिखाई नहीं देती उसी तरह क्रोध और काम की वजह से मनुष्य को अपना कर्म, धर्म और ईश्वर दिखाई नहीं देते और इसी वजह से क्रोध और कामनाओं में आकर मनुष्य अपनी इंद्रियों और मन पर कंट्रोल खो देता है और ना चाहते हुए भी बुरे काम और गलतियां कर बैठता है हे अरजुन तुम हमेशा याद रखना इस शरीर से ज्यादा शक्तिशाली है इसकी इंद्रियां इंद्रियों से ज्यादा शक्तिशाली है मन और मन से शक्तिशाली है बुद्धी और बुद्धी से ज्यादा शक्तिशाली है तुम यानि कि तुम्हारी आत्मा इसलिए है अरजुन तु अपनी आत्मा से अपनी बुद्धी को वश में कर तो तुम्हारी बुद्धी मन को वश में करेगी और फिर मन तुम्हारे इंद्रियों को वश में करेगा और इंद्रिया तुम्हारे शरीर को यानि कि तुम्हारे बुरे कर्मों को मित्रों, श्री कृष्ण द्वारा कही गई बातों को अगर हम आज के परिवेश में देखे तो इस दुनिया में परिणाम दो चीजों से आती है ग्यान और कर्म यानी की नौलेज और एक्षन आज की दुनिया में हम दोनों चीजों को जोड़ कर देखे तो हमारे लिए एक्षन भी उतनी ही जरूरी है जितना ग्यान यानी की नौलेज ग्यान का मतलब यह नहीं है कि आप कुछ भी उठा कर पढ़ लिया बलकि नौलेज का मतलब तो यह है कि आप ये सबसे पहले जानले की आपके लक्ष क्या है आपकी काबिलियत और आपकी समस्या क्या-क्या है और इन सब को मिलाकर अपने लक्ष तक पहुँचने की आपकी प्लैंनिंग क्या-क्या है ये है आपकी ग्यान यानि की नौलिज इसके अलावा आपको एक और चीज ध्यान में रखनी है कि आप शरीर नहीं हो आप केवल एक आत्मा हो, आपकी आत्मा, यानि कि आप खुद अपनी अच्छी बुरी भावनाओ, अपने विचार से भी बहुत उपर हो, और अगर आप इस तरह से सोचोगे, तो अवश्य ही आपकी समस्याएं दूर हो जाएंगी, और वो बहुत छोटी लगने लगेगी, इ हमें ये सोचना है, कि हमारे द्वारा इश्वर कर रहे हैं, और जब हम इस तरह से सोचेंगे, तो हमारे जीवन में दो अच्छे प्रभाव होंगे, पहला ये, कि आप अपनी महनत के परिणाम को लेकर, आपको कोई भी टेंशन नहीं होगी, और दूसरा ये, कि आप अपने कर्मों के परिणामों पर खुश या दुखी होने का अधिकार नहीं है, क्योंकि श्री कृष्ण के उपदेशों के अनुसार मनुष्य को केवल कर्म करने का अधिकार है, इसके साथ ही आप किसी भी बुरी आदत से कैसे मुक्त हो सकते हो, इसका विचार करें, इसे बहुत ही सरल शब्दों में समझाया जा सकता है आप अपने आपको भगवान का छोटा सा अंश अर्थात आत्मा ही समझे और इसके बाद आप जब अंतर ध्यान से यानि अपने आत्म के ध्यान से अपने मस्तिष्क को नियंत्रित रखोगे और मस्तिष्क से अपने मन को और फिर जब आपका मन आपके शारीरिक इंद्रियों को नियंत्रित कर लेता है तो बुरी आदतों को छोड़ना कुछ भी मुश्किल नहीं होगा अध्याय चार ग्यान कर्म सन्यास योग यानि सगुन भगवान का प्रभाव और कर्म योग का विशय भगवत गीता के चौथे अध्याय से हमें ये ग्यात होता है कि भगवान कब और किस रूप में पृत्वी पर आते हैं और यहां तक कि गुरु से ग्यान कैसे प्राप्त किया जा सकता है और ग्यान क्यों जरूरी है श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा है अर्जुन मैंने इस महान गीता ग्यान को बहुत पहले बताया था लेकिन समय के साथ वो ग्यान समाप्त हो गया है इस पर अर्जुन श्री कृष्ण से पूछते हैं कृपया बताईए कृष्ण आप तो अब वर्तमान काल में हैं तो आप बहुत पहले के समय में ऐसा कैसे कर सकते हैं। श्री कृष्ण ने उत्तर दिया। हे अर्जुन, तुझे ये नहीं पता कि तेरे और मेरे कितने जन्म हो चुके हैं। जब इस संसार में धर्म का अस्तित्व संकट में होता है, तब मानव रूप में अधर्म का नाश करने के लिए इस धर्ती पर आता हूं। और कर्म करके अपने शरीर को यहीं छोड़ कर वापस जाता हूं। जैसे कोई शिश्य मुझे अत्यधिक प्यार करता है, उसी तरह से मैं अपने शिश्यों से अत्यधिक प्यार करता हूँ हालां कि मैंने इस संसार को बनाया है लेकिन मैं ये नहीं सोचता कि ये मेरे द्वारा बनाया गया है इसलिए मनुष्य को कर्म करते समय ये कभी नहीं सोचना चाहिए कि मैं कर रहा हूँ वो मनुष्य जो किसी कर्म के फल और सुख दुख के परे होकर कर्म करता है, वही सबसे बड़ा है। जिसके पास अपने शरीर पर कोई अहंकार नहीं होता, वो अपनी इंद्रियों को नियंत्रित करता है। वही व्यक्ति सबसे श्रेष्ट होता है और अरजुन जो इस भूमी पर खुश नहीं रह सकता, वो कहीं भी खुश नहीं रहता। इसलिए किसी मनुष्य को अपने गुरु को पहचान कर, अपनी इंद्रियों को नियंत्रित करके, अपने लोग को छोड़ कर उनकी सेवा करने क प्रयास करना चाहिए, ताकि वे उनसे वो ग्यान सीख सके, जिससे की बड़े से बड़े पापी भी मेरी शरण में आ सकते हैं। जिस प्रकार आग सुखी हुई लकड़ी को जला देती है, उसी तरह से गुरु से प्राप्थ किया गया ग्यान, अज्यानता को दूर कर देता है। हमेशा कर्म करने वाला और हमेशा मेरी में श्रण्धा रखने वाला ही मुझे प्राप्त कर सकता है। इसलिए जिसने कर्मयोग के माध्यम से सभी कर्मों को और अपने आपको परमात्मा के लिए समर्पित कर दिया है, उस मनुष्य को उसके कर्मों के बंधन में कभी भ इसलिए अर्जुन तू भी मेरे दिये हुए ग्यान से समझ कि कर्म नहीं बलकि मैं कर रहा हूं। दोस्तों इस चौथे अध्याय में स्पष्ट रूप से कहा गया है कि जब भी मानवता का नाश होता है तो नेगेटिव उर्जा लोगों में अत्यधिक होती है। तब तक भगवान किसी भी रूप में आकर धर्म को पुनह स्थापित करते हैं। इसमें ये भी बताया गया है कि अगर किसी से आपको कुछ सीखना है तो सबसे पहले आपके मन में उसके प्रति सम्मान होना चाहिए। कोई लालच नहीं होना चाहिए और बुरी भावना भी नहीं होनी चाहिए। और ये ज्यान प्राप्त करना और सीखना हमारे लिए क्यों आवश्चक है। और इसका कारण क्या है। हम अगर किसी क्षेत्र में हो तो स्वाभाविक रूप से बताया जा सकता है कि हमें उस क्षेत्र के गुरू से ज्यान प्राप्त करना होगा। और ज्यान वो तरीका है जिससे इस जीवन में अपने लक्ष से और उस जीवन में आपके परमात्मा से मिल सकता है। अध्याय पांच कर्म सन्यास योग भगवत गीता के पांचवें अध्याय में कर्म सन्यासियों का वर्णन किया गया है और हम जानेंगे कि अपने लक्ष को कैसे प्राप्त किया जा सकता है और कैसे हमारे शरीर ने हमें आलस्य में बांधने की कोशिश की अर्जुन ने कहा है श्री कृष्ण मैं अभी भी ये नहीं समझ पा रहा हूँ कि मेरे लिए कर्म अच्छा है या कर्मों से सन्यास तो श्री कृष्ण ने उत्तर दिया देखो अर्जुन सन्यास और कर्म वे दो अलग-अलग मार्ग हो सकते हैं लेकिन दोनों का ही लक्ष तो समान है और वो है परमात्मा जो व्यक्ति अपने मन को भटकने नहीं देता जो कर्म करके भी यही समझता है कि कर्म उसने नहीं किया है बल्कि ये तो परमात्मा ने किया है और जो सभी जीवों को उसी परमात्मा का हिस्सा मानता है वो मनुष्य मरने के बाद परमात्मा में ही मिल जाता है महान व्यक्ति अपने प्रत्येक कार्य को अपने विचारों को सपष्ट करने और दूसरों के हिद के लिए ही करते हैं पर मात्मा कभी भी मनुष्यों को बुरे काम करने के लिए नहीं प्रोथ साहित करता बल्कि लोग खुद ही अपने क्रोध और मोह में आकर बुरे कार्य करते हैं और फिर उसी प्रकार से उनके फल सुनिश्चित हो जाते हैं मैं तो बस उनका प्रतिफल उनहीं को वापस देता हूँ। तुम अपने शरीर को चाहे कितना ही आनंदित कर दो इसके इच्छाएं तब भी पूर्ण नहीं होती। इसलिए अर्जुन तेरे जैसे बुद्धिमान व्यक्ति को शरीर की इच्छाओं में मन नहीं लगना चाहिए। इस संसार का असली मूल्य होता है वो जिसने अपने शरीर का नाश होने से पहले अपने क्रोध का नाश कर लिया हो जो संपूर्ण प्राणियों का हित करता है। वही व्यक्ति सूखी भी है और परमेश्वर सहित सभी के प्रिये भी। इसलिए हे अर्जुन ये इंद्रिया, मन बुद्धी, इच्छा आशा, डर और क्रोध ही तेरे शत्रु है। इन्हें छोड़ दो। दोस्तों हमारी बौड़ी, अर्थात हमारा शरीर हमेशा आराम से रहना चाहता है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि अगर इसमें आत्मा नहीं होती तो क्या होता। हम अक्सर अपने शरीर को ही अपनी पहचान मान लेते हैं। हम कहते हैं ये मेरी आखें है, ये मेरे हाथ है और जब हमारा शरीर हमें आराम करने के लिए बोलता है तो हम स लेकिन क्या आप ये सोच सकते हैं कि शरीर आपकी बुद्धी पर भारी हो गई है इसलिए आपको यह समझना होगा कि आप एक आत्मा है और आपको अपनी बुद्धी से अपने शरीर को चलाना होगा दोस्तों जो रास्ते भगवत गीता में दिखाये जा रहे हैं वे मानवो को परमात्मा से मिला देते हैं अगर आप इन सभी बातों को अपने जीवन में अपनाते हैं तो आप अपने सपनों को पूरा करने की दिशा में एक कदम आगे रहोगे दोस्तों जैसा की कहा गया है कि भगवान की प्राप्ती के लिए मन को वश में करना बहुत जरूरी है ठीक उसी तरीके से आपको अपने जीवन में भी मनजिल पाने के लिए मन को वश में करना बहुत ही आवश्यक है श्रीमत भगवद गीता अध्याय छह आत्मसंयम यूगा भगवद गीता के छठे अध्याय में हम जानेंगे कि एक योगी क्या होता है और योगी कैसे बनते हैं अर्थात आज के जीवन में वो व्यक्ति जो अपने जीवन में महत्वपूर्ण कुछ करना चाहता है इसके साथ ही हम ये भी जानेंगे कि क्या होता है अगर आपने इस जीवन में बहुत महनत की लेकिन फिर भी आपका सपना पूरा नहीं हुआ श्री कृष्ण बोले केवल अपने सांसारिक करमों को त्यागने वाला ही योगी नहीं होता इसका मतलब है कि योगी वही होता है जो अपने करमों को त्याग कर आत्मा की ओर बढ़ता है उसका मार्ग सफलता की ओर जाता है चाहे फिर भी उसे कोई भी मुश्किल का सामना करना पड़े योगी अपने उद्देश को हासिल करने में सफल होता है क्योंकि उसका मन परमात्मा की ओर होता है वो व्यक्ति जो करने योग्य सभी कार्य को पूरी इमानदारी से निभाता है उसके फल की प्राप्ति की लालसा नहीं करता वही असली योगी कहलाता है जो व्यक्ति अपने पर विजय पा लेता है उसके लिए संसार में और कुछ जितने की अत्यंत आवश्यक्ता नहीं होती और जिसका मन इधर उधर चलता रहता है उसके लिए संसार में कुछ भी प्राप्त करना सरल नहीं होता क्योंकि हमारा प्रिय मन हमारा साथ ही होता है और अगर हम उसके गुला बन जाते हैं, तो वो हमारा सबसे बड़ा दुश्मन बन जाता है, जो व्यक्ति अपने मन के और संसार के किसी भी विचार या वस्तु से प्रभावित नहीं होता, और जो मित्र, शत्रु, महात्मा, पापी, जीव, जन्तु आदी के प्रति समान दया भाव रखता है, वही यो कैसी भी डर के बिना, अपने मन को मित्र बना कर उसे मेरे ध्यान में समर्पित होना चाहिए, वो योगी उचित आहार और नींद उतना ही लेता है, जितना आवश्यक हो, जो हमारे शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है, इस प्रकार का योगी अपन तब उसे वही इच्छा को वश्म करके पूरा मन को संयमित करना चाहिए, और जब योगी इस पूरे ध्यान की अवस्था में आ जाता है, तो बड़े से बड़ा दुख भी उसको उसके स्थान से नीचे नहीं गिरा सकता, अर्जुन ने कहा, लेकिन है कृष्णा, ये मन बह कि बार बार आत्म विश्वास और योगा भ्यास से असंभव को भी संभव बनाया जा सकता है, इस तरह से हम अपने मन को वश्म करके अपने जीवन को अधिक सफलता की ओर ले जाते हैं, अर्जुन ने पुनह पूछा, है कृष्ण, अगर कोई योगी इस प्रकार से ध्यान में निश्चित रहकर योग करता है, लेकिन अंत में किसी कारण वश उसका मन भटकने लगे, तो क्या उसका सारा प्रयास व्यर्थ हो जाएगा? श्री कृष्ण बोले, नहीं अर्जुन, निरंतर परमात्मा की दिशा में बढ़ना हर आत्मा का अधिकार है, अगर किसी भ्रष्ट योगी भी सुख में समय बिताने का अवसर प्राप्त करता है, फिर उस योगी की आत्मा जो ध्यान में भ्रष्ट हो गई थी, वो पुन्ह उसी पुन्य पुरुष के परिवार में जन्म लेती है, और उस तरह से उसकी आत्मा की यात्रा वहीं से शुरू होती है, जहां से उसने पिछले जन्म में समाप्ति की थी, इस तरह वो एक नए रूप में और नए जीवन की ओर बढ़ता है, परमात्मा से मिलन के लिए फिर से प्रयास करता है, अर्थात पिछले जीवन में किया गया योग कभी भी व्यर्थ नहीं जाता, लेकिन एक योगी जो न एक योगी तपस्या और विद्वानों से भी श्रेष्ठ होता है, इसलिए अर्जुन तू भी योगी बन, क्योंकि जो सबसे श्रेष्ठ योगी होता है, वो मेरा भी परम्प्रिय होता है, दोस्तों, हर व्यक्ति जिसकी आँखों में कुछ बढ़ा करने का सपना होता है, उ जो न्यूट्रल रूप से दूसरों के विचारों पर ध्यान नहीं देता, और हमेशा अपने लक्ष को पूरा करने के लिए मेहनत करता है, लेकिन दोस्तों, जीवन का कोई भी पत किसी के लिए भी पूरी तरह से पूर्ण नहीं होता, ये बात हमेशा याद रखनी चाहिए क्या कोई इनसान उसके सपने पूरे होने से पहले ही मर जाता है, तो उसकी मेहनत की कीमत किसी काम की नहीं रहती और अपने सपने सपने ही रह जाते हैं, ऐसा क्यों होता है? तो इसका जवाब इसमें छिपा है, कि एक बहुत ही गुप्त बात है जिसे भगवान श्री कृष्ण ने इस अध्याय में बताया है, कि अगर आप मेहनत कर रहे हैं और आपने बहुत अनुभव जमा लिया है, बहुत सारा ग्यान प्राप्त कर लिया है, फिर भी आपको करने के लिए बूढ़े हो जाए, तो इस प्रकार के मरने के बाद भी आपके स्वर्ग में आपके कर्मों के अनुसार आनंद मिलेगा, और जब आपके अच्छे कर्मों का बैलेंस खतम हो जाएगा, तो फिर से धर्ती पर जन्म लेके वापस आएंगे, और जन्म भी ऐसे मा हौल या घर में होगा, जिसमें आपको पिछले जन्म के ग्यान का स्तर पाने के लिए महनत नहीं करनी होगी, वो तो स्वतह आपको मिल जाएगा, आपको फिर उसके बाद के ग्यान को पाने के लिए एक पुनह पूरी नई जिन्दगी मिल गई होती है, ऐसा मैं नहीं, बलक जो सच में बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं, मित्रों, ट्रू लाइफ स्पिरिचुल ग्यान पर आप सुन रहे हैं संपूर्ण भगवत गीता का सार, इस परम ग्यान आपको अच्छी लग रही है, तो कमेंट में जय श्री राधे कृष्न आवश्य लिख दीजिए, और इस सेट कर लीजिए, चलिए आगे बढ़ते हैं, श्रीमत भगवत गीता अध्याय साथ ग्यान विज्यान योग, इस अध्याय में जो भगवान का ग्यान है, हमें ये बताया गया है कि इश्वर कैसे संसार को नियंतरित करते हैं, इश्वर को कौन से भक्त सबसे अधिक प्रिय होते हैं, इसके बारे में भी ये जानकारी दी गई है, लेकिन ये सवाल हम सब के मन में उठता है कि क्यों इनसान भगवान को नहीं पहचान पाता है, भगवान कृष्ण इस प्रश्ण का उत्तर देते हुए कहते हैं कि हे अर्जुन, अब मैं तुझे वो बात बताऊंगा, जिन्हें जानकर तु इस संसार में किसी और ग्यान की तलाश में नहीं भटकेगा, हजारों लोगों में से कोई एक ही होता है, जो ब्रह्म ग्यान की खोज करता है, और वो कोशिश करके ही उसे प्राप्त करता है, और ऐसे हजारों कोशिशें करने वालों में से कोई एक ही मे मेरे प्रेम में विश्वास और समर्पन के साथ प्राप्त कर पाता है। मेरे दो रूप है, एक जन रूप, जिसमें पृत्वी, वायू, जल, अग्णी और आकाश, साथ ही मन, बुध्धी और अहंकार है। वही दूसरा है चेतना रूप, जिसमें स्रिष्टि का चक्र है। समय को भी मैं ही निरंतर चलाता हूँ, जल, ओमकार, चंद्रमा, सूरज, मैं ही हूँ। पृत्वी की सभी पवित्र ग्रंत, बुध्धी जीवियों का तेज, अग्णी और तपस्वियों का तप, धर्मों का पवित्र कर्म, अलग-अलग समयों का काल, और बल्वान का बल भी मैं ही हूँ। इस संसार के लोग सांसारिक गुणों के बंधन में जकड़े हुए हैं, इसलिए मैं किसी को अपने असली रूप में नहीं दिखाई देता हूँ, और वास्तविक्ता में ये संसारी गुण भी मेरी माया ही तो है, मगर जो मनुष्य इस मोह माया को तोड़ देता है, वो मेरा भक्त बन जाता है, माया के जाल में फंसे हुए मुर्ख लोग मेरी शरण में नहीं आ सकते हैं, कोई भी भक्त चार विभिन प्रकार से मेरी पूजा करता है, कोई प्राप्ती की इच्छा रखने वाला, कोई दुख के समय मुझे याद करने वाला, और कोई मुझे पहले से ह जानने वाला, लेकिन इन में से मुझे सबसे अधिक प्रेम करने वाला ग्यानी भक्त पसंद है, ये चारों भक्त दयावान होते हैं, लेकिन ग्यानी पुरुष तो मानो मेरा ही रूप है, और ग्यानी भक्तों में से वो व्यक्ती भी शामिल है, जिन्होंने मुझे बहुत स जन्मों से माना है और मृत्यु उसके बाद भी उनकी आत्मा मुझ में ही मिल जाती है। जो भक्त किसी इच्छा की पूर्ती के लिए किसी देवता की पूजा करते हैं, उनकी आस्था में मैं वही देवता बना देता हूँ और उस भक्त को अंतत वो देवता प्राप्त हो जाते हैं। इस फल की अवधि समय सीमित होती है। अगर कोई भक्त मेरी पूजा करने के लिए किसी भी तरह का प्रयास करता है, तो मैं उसे अपना बना लेता हूँ। जबकि दूसरी तरफ वे मुर्क जो मुझे जन्म लेने और मरने वाला मानते हैं, वो मुझे प्राप्त नहीं कर पाते हैं। मैं भूतकाल, वर्तमान और भविश्य को जानता हूँ। हालांकि श्रद्धा रहित लोग मुझे नहीं जान सकते। वे भक्त जो सांसारिक मोह और माया को छोड़कर उच्च कर्मों का अभ्यास करके मेरी भक्ति करते हैं, वे मृत्यू से मुक्त होकर मुझे में ही लीन हो जाते हैं। जब आप अपने जीवन में कोई लक्ष स्थापित करते हैं, तो समय बीतने के बाद वो लक्ष भूलने की आशंका हो सकती है। क्योंकि विभिन्न विचारों और कार्यों की बहुत अधिक चिंता होती है। भगवान श्री कृष्ण ने ये बताया है कि माया के जाल में फंसे व्यक्ती भगवान को भूल जाते हैं। और इसी तरह कई बार अपने महत्वपूर्ण लक्ष्य को भी भूल जाते हैं। और उन्हें लगता है कि उन्होंने जो लक्ष्य निर्धारित किया है वो तो बेकार है, व्यर्थ है। वो सोचते है कि लाइफ तो केवल मजे लेने के लिए है, क्या पता कल रहू ना रहू और इस तरह की सोच रखने वाले व्यक्ति को गीता में मूर्ख कहा गया है। जो इतना भी नहीं जानते ये जो डिस्ट्रैक्शन है या ये जो भटकाव है ये मेहनत करने वालों को बस आजमाता है और ज्यादातर लोग इसी भटकाव में बंद करके रह जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ जो लगातार बिना डिस्ट्रैक्ट हुए कठिन परिश्टम करता है वही व्यक्ति सफलता को प्राप्त कर पाता है और इसके मन को शांती प्राप्त होती है। अध्याए आठ अक्षर ब्रह्म योग इस अध्याए में हम जानेंगे कि भगवान क्या है और उन्हें कैसे प्राप्त किया जा सकता है देवता क्या होते हैं और इस संसार का कारण क्या है ये सभी बातें हम इस अध्याए में सीख सकते हैं। अर्जुन ने पूछा है कृष्णा परम ब्रह्म क्या होता है आध्यात्म का स्वरूप क्या होता है कर्म क्या होता है ये संसार कैसे चलता है और देवता कौन होते हैं इसलिए इस अध्याय में अर्जुन के इन सभी प्रश्नों के उत्तर भगवान श्री कृष्ण द्वारा कहते हैं कि जीवों की वास्तविक्ता ही अध्यात्म होती है। कर्म हमारे द्वारा पास्ट में किया गया त्याग होता है, जिसका परिणाम हमें वर्तमान में मिलता है। उसी तरह से हमारे वर्तमान में किये गए कर्म या थ्याग वो भविष्य में मिलने वाले परिणामों को ही जन्म देते हैं। इस संसार का निर्णय करता वो मैं ही हूँ और जब कोई व्यक्ती अंत के छण में अपने मन में वही भाव और अपने ध्यान को उसी भाव में स्थिर करके शरीर को छोड़ता है तो वो उसी भाव को प्राप्त करता है। इसलिए मुझे याद करने वाले हमेशा मेरे पास आते हैं। इसलिए अरजुन तू भी मुझे में ही ध्यान कर और युद्ध करके तू मुझे ही पाएगा। वे लोग मुझे सदैव याद करते हैं, वे सरलता से मेरे पास आते हैं, और जो मेरे पास आते हैं, उनके जन्म मरण का चक्र समाप्त हो जाता है, उनके सारे दुख हमेशा के लिए खत्म हो जाते हैं। श्रीमत भगवत गीता के अनुसार सहस्त्र युग अहर यध ब्रहमनों विधु, अर्थात ब्रहमा का एक दिन एक हजार महा युग के बराबर होता है, इसके अनुसार ब्रहमा का एक दिन चार अरब बतीस करोड सौ वर्ष होता है, इसी प्रकार इतनी ही अवधि ब्रहमा की रात्रिकी भी होती है, ब्रह्मा के एक दिन की सुबह में ही संपूर्ण संसार का निर्मान होता है और रात के प्रारंभ में ही वो संसार फिर से ब्रह्मा में ही समा जाता है, और इस चक्र में लगातार पुनर्जन्म का चक्र चलता ही रहता है, लेकिन जो मेरे भक्त होते हैं, उन्हें शीग्र ही इस चक्र से मुक्ति मिल जाती है। इसलिए हे अर्जुन, मैं तुझे वो दो मार्ग बताता हूँ, जिससे लोग या तो मोक्ष को प्राप्त करते हैं, या फिर से इस संसार में उन्हें वापस आना पड़ता है। जब सूर्य का प्रकाश होता है, तो शुक्ल पक्ष चल रहा होता है। और सूर्य उत्तरायन में होता है, जब कर्म योगी जो शरीर छोड़ने वाला होता है, मेरे पास हमेशा के लिए आ जाता है। और जब रात्री होती है, तो कृष्ण पक्ष आता है और सूर्य दक्षिनायन में मौजूद होता है। उस समय पर कर्म योगी अपने शरीर को त्याग कर परलोक में जाते हैं और वहां बहुत समय तक आनंद सुख भोगते हैं फिर संसार में उन्हें वापस आना ही पड़ता है। केवल एक योगी ही इस रहस्य को समझ कर सभी कर्मों के फलों के मोह को छोड़कर परम ब्रह्म में मिल पाता है। अब हम इस चैप्टर को आजकल के समय में देखें तो वो लोग जो अपने लक्षय को हमेशा के लिए यादगार बनाना चाहते हैं। उन्हें बहुत ही मेहनत कर परनी पड़ती है। क्योंकि जैसा श्री कृष्ण ने बताया है ये संसार का चक्र बहुत बढ़ा है और लोग आते जाते रहते हैं। लेकिन वे लोग जो अपने जीवन में अध्वितिये निश्चय रखते हैं। उन्हें ज्यान योगी और कर्म योगी बनना होता है। ब इसलिए हमें ऐसा नहीं होने देना चाहिए कि हम सिर्फ अपने सपनों में खो जाएं और ब्रह्म के दिन की शाम हो जाएं। अध्याय नौ राजविद्या राजगवे योग। ये अध्याय हमारे मानसिक और आत्मिक जीवन को उसके स्वभाव और दिव्यता के साथ जोड तो ऐसा क्यों करते हैं और उसके परिणाम क्या होते हैं। श्री क्रिष्ण कहते हैं वो मनुष्य जो मुझ में श्रद्धा नहीं रखते वो इस संसार में बार बार दुख जहलने के लिए आते जाते रहते हैं। मैं इस संसार को बार-बार उत्पन्य और समाप्त करता हूँ, मैं ही मनुष्यों को उनके कर्मों के अनुसार फल देता हूँ, पुनर्जन्म देता हूँ, लेकिन मुझे अपने कार्य का कोई भी घमंड नहीं है। मैं ऐसा करते हुए भी इस कर्म के बंधन में नहीं फंसता, सब कुछ करते हुए भी मैं नहीं मानता कि मैं कुछ कर रहा हूँ, मेरी माया जाल में फंसने वाले और मुझे समझने में असमर्थ लोग और बेकार की आशा और निरर्थक काम करने वाले लोग हमेशा इसी संसार मे बंधे रहते हैं, वो वेदों को पढ़कर स्वर्ग की प्राप्ति के लिए मेरी पूजा करते हैं, वे लोग इंद्रा के स्वर्ग के सुख का आनंद उठाते हैं, लेकिन उनके स्वर्ग के सुख तब तक ही बने रहते हैं, जब तक कि उनके मानव जीवन के पुन्य समाप्त नहीं हो जाते हैं और जब उनके पुण्य समाप्त हो जाते हैं तो उन्हें फिर से इसी पृथवी पर जन्म लेने का अवसर मिलता है किन्तु जो मुझे मतलब परमेश्वर को ही सब कुछ मान कर अपने कर्म फल को त्याग कर निरंतर प्रेम करते हैं मैं उनकी ना केवल सभी आवश्यक्ताओं को पूरा करता हूँ, बलकि उन्हें सदैव मेरी शरण में स्थान देता हूँ, भूतों और पितरों को पूजने वालों का ग्यान कम होता है, और वो फिर से इस मृत्यू लोक में आते ही है, इसलिए अरजुन, यदि तू कुछ भी कर्म करता है और दान देत है, तो उसे मुझमें स्मरण करके कर, तो वो मुझे ही प्राप्ध हो जाएगा, मेरे लिए प्रिय और अप्रिय सब बराबर है, यहां तक कि अगर कोई बहुत ही अत्याचारी हो, चाहे स्त्री हो या पुरुष, चाहे राजा हो या भिखारी, वो मुझमें ही समर्पित होक अगर इस अनन्त सागर को पार कर पाता है, इस प्रकार अगर तु खुद को मुझमें अर्पित करेगा, तो मैं ही तुझे प्राप्ध होंगा, मित्रों, इस अध्याए में श्री कृष्ण कहते हैं, कि जो कोई भी भक्त सच्चे मन से किसी ईश्वर में पूजा और आदर उ उसके इस भक्ति को उस ईश्वर से जोड़ देता हूं, अध्याए 10, विभूति योग, ये अध्याए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि इस अध्याए में भगवान श्री कृष्ण अपने दिव्य रूप की महत्वपूर्ण चर्चा करते हैं, और अर्जुन को उनक की महिमा का दर्शन कराते हैं, ये अध्याए हमें ये बताता है कि भगवान कैसे हमारे चारों ओर मौजूद हैं, और हमारे जीवन में उनका साक्षातकार कैसे किया जा सकता है, वैसे तो आपने कई बार सुना है कि भगवान ऐसे है, भगवान वैसे है, सभी जगए है, प् वास्तविक परिचय देता हूँ, मेरे जन्म के बारे में किसी को नहीं पता, लेकिन जो ये जानता है कि मैं कभी नहीं जन्म लेने वाला और कभी भी नहीं मरने वाला हूँ, वही सबसे बड़ा ज्यानी है। दोस्तों, इस अध्याय में भगवान ने हमें ये दिखाया है कि वे हमारे जीवन के हर पहलू में मौजूद है। अन्य रूपों में प्रकट होते हैं। भगवान ने हमें ये भी बताया है कि उनका अंत नहीं है, वे अनंत है, अपार है, वे हमारे सभी पहलू में है और उनको पूरी तरह से जान पाना हमारे बस की बात नहीं है। श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं, हे अर्जुन, मुझे पूरा जानना तेरे लिए किसी काम का नहीं है, बस तु इतना जान ले, कि ये संसार मेरे एक छोटे से अंश से ही चलता है। यानि ऐसी कोई जगह नहीं है जहां पर भगवान ना हो। श्री कृष्ण ने ये भी कहा है कि अर्जुन को ना तो ईश्वर को पूरा जानना जरूरी है और ना ही वो कभी उन्हें कम्प्लीटली जान पाएंगे। मित्रों अगर हम इसे अपनी लाइफ में इस तरह से रिलेट करें कि जैसे भगवान ने कहा है कि मैं अनन्त हूँ और तू उतना ही जान जितना तेरे लिए आवश्यक है बिलकुल उसी तरह से आपको भी अपनी लाइफ में उन चीजों में अपने टाइम और एनरजी वेस् और श्यक नहीं है जो आपके कर्म से हट करके है केवल आपके वास्तविक कर्म से जुड़े चीजों में ही अपना ध्यान लगाए जिससे सफलता और मानसिक शांती प्राप्त हो सके अध्याय ग्यारह विश्व रूप दर्शन इस अध्याय में भगवान श्री कृष्ण अर अर्जुन श्री कृष्ण से कहते हैं हे कृष्ण आपके दिये हुए ज्यान से मेरे सारे संदेह दूर हो गए हैं लेकिन अगर संभव हो तो मैं आपका महान रूप देखना चाहता हूं तो श्री कृष्ण कहते हैं हे अर्जुन परंतु इन मानवो की आँखों से ये सब न अलपना भी नहीं की जा सकती है। इश्वर का ना तो कोई आरंभ था और ना ही कोई मध्य और ना ही कोई अंध था। उस रूप से इतना प्रकाश निकल रहा था, जितना हजारों सूरज भी मिल जाए, तो भी उतना ना निकल पाए। अर्जुन ने कई संसार को श्री कृष्ण में समाहित होते हुए देख पाए। फिर अर्जुन ने हाथ जोडते हुए श्री कृष्ण से कहा कि है परमात्मा, मैं आपके शरीर में सभी देवों को, सभी मनुष्यों को देख पा रहा हूँ। लेकिन आपके शरीर का तो ना और ना ही कोई अंत। आप में हर तरह के अस्त्र शस्त्र है, हर तरह के प्रकाश और सूर्य है। स्वर्ग और धर्ती के बीच का पूरा आकाश मानो आप से ही भर गया है। कई देवता के समूह आप में प्रवेश कर रहे हैं तो कई लोग भैभीत होकर हाथ जोड़े खड़े हैं। आपके अनंत हाथ, पैर, पेट आँखों वाले मोह रूप को देखकर समस्त स्रिष्टी सहित मैं भी व्याकुल हो रहा हूँ। यहां तक कि मैं पांडवों को और कौ प्रवों की पूरी सेना के महान योधाओं का अंत होकर आप में जाता हुआ देख पा रहा हूँ। आपके ये विक्राल रूप इस संपूर्ण ब्रह्मांड को अनंत उर्जा दिये जा रहा है। है कृष्ण, इतने रूपों में आप कौन से हो, मैं आपको कैसे फिर श्री कृष्ण कहते हैं, मैं तो हर जगय हूँ और मैं ही समय हूँ। इन सभी योधाओं की मौत को पहले ही लिख चूका हूँ। तू तो सिर्फ इनकी मौत का कारण है, मारने वाला तो मैं ही हूँ। ये सुनकर अर्जुन के चेहरे पर थोड़ा डर दिख रहा था, पर अर्जुन धैर्य के साथ बोले है परमात्मा। आपका ये रूप देखकर अब मुझे पता लग गया कि क्यों योगी महरशी देवता जैसे ही आत्मा है। आपका पूजन क्यों करते हैं। आप तो सत्य और असत्य से भी उपर हो। आपके इस रूप की व्याख्या करने के लिए मेरे पास शब्द ही नहीं है। आप ही इस संसार के पालन करता और विनाशक हो। आपको हर दिशा से नमसकार है, स्वीकार कीजिए। क्योंकि ना तो कोई आपका आदी है और ना ही अंत। आपको कोटी-कोटी नमन। हे प्रभु, मुझे भय है कि मैंने अज्यानत में आपको मित्र कृष्ण कहा है और कई बार लोगों के सामने आपका मजाक भी उड़ाया है। मुझे आपके इस सत्य का पता नहीं था। इसलिए अगर संभव हो तो आप मुझे क्षमा कीजिए। जैसे पिता-पुत्र को शमा कर देता है उसी तरह आप भी मुझे क्षमा कर दीजिए। हे प्रभु आपके इस रूप को देख कर मैं खुश भी हो रहा हूं और मैं भय भीत भी हूं। अतह कृपा करके आप अपना प्रसिध चतुर्भुज विश्नु रूप के दर्शन दीजिए जिसमें आपके मुकुट, चक्र और गदा के साथ आपको देखने की अभिलाशा है। फिर श्री कृष्न कहते हैं कि हे अरजुन मैंने तेरे आग्रहे पर वो रूप दिखाया है जिसको आज तक कोई मनुष्य नहीं देख पाया है और ना ही कभी देख पाएगा। तू मेरे इस रूप को देख कर इतना व्याकुल मत हो जाना और भय भीत भ पूरी कर रहा हूं अब तू मेरी चतुर्भुज विश्नु रूप देख। भगवान श्री कृष्न ने इस प्रकार से अपना चतुर्भुज रूप अरजुन को दिखाया और उसका साहस बनाया और अनन्त रूप से अरजुन की व्याकुलता को भी दूर किया। अब के इस रूप को देखकर मुझे त्रिप्ति मिल गई है। तो फिर कृष्न बोले अरजुन जो चतुर्भुज रूप तुमने अभी देखा है उसे देखने के लिए तो देवता भी कामना करते हैं। इस चतुर्भुज रूप को किसी भी यग, दान, तप और वेद से देख जा सकता है। परंतु अरजुन, जो तेरी तरह मेरा परम भक्त है, वो अंत में मुझे ही प्राप्त होता है। इसलिए ये रूप तुम देख पाए हो। मित्रों, गीता के इस अध्याय से आप आज के टाइम में भी ये सीख सकते हो। कि अगर हम सच्चे मन से महनत करते हैं तो कई बार सफलता को पाने के बाद हमें लगता है कि हमने इतनी महनत कर ली। और जब सफलता आती है और तब लगता है कि ये तो ज्यादा ही मिल गया, मैंने तो इतना महनत नहीं किया था। और मित्रों, यही महान लोगों का एक सदगुन होता है कि वो महनत तो करते हैं, लेकिन उनको ये भी आभास नहीं होता कि कितनी मेहनत कर लिया उन्होंने। यही महान लोगों की महान सोच होती है। अध्याय बारह भक्तियोग। इस अध्याय में भगवान हमें बताते हैं कि भक्ति के माध्यम से ही हम उन्हें प्राप्त कर सकते हैं। हमें भगवान के प्रतिविश्वास, प्यार और समर्पन दिखाना चाहिए। इस से हमें ये सीखने को मिलता है कि हमें भगवान के प्रतिभक्ती और प्यार बढ़ाने का प्रयास करना चाहिए। जो व्यक्ति हर तरह के सुख और दुख, वस्त्र और मित्रता, लाभ और हानी, मोह और इच्छा, हर तरह के मौसम से दूर रहता है और सभी प्राणियों को एक समान नजरिये से देखता है और जो अपने मन और इंद्रियों को पूरी तरह से वश में रखता है वही परम आनंद को पाता है जो निंदा और प्रशंसा को एक समान समझता है किसी भी स्थान पर किसी भी आहार के साथ रह सकता है वो भक्त मेरे लिए बेहद प्रिय है और उनमें से भी जो निशकाम भाव से अपने कर्म मेरी सेवा में लगाते हैं वही भक्त मेरे लिए श्रेष्ट है। इस अध्याय में हमें ये भी सिखाया गया है कि हमें अपने पूर्व अनुभवों से सीखने की कोशिश करनी चाहिए। एक छात्र या एक व्यक्ति जो अपने जीवन में कुछ महत्व पूर्ण करना चाहता है। उसे कम खाना चाहिए और हर प्रकार की भावनाओं के साथ होना चाहिए। खुद के लक्ष को कैसे प्राप्त करना है किवल यही सोचना चाहिए। और ये तभी प्राप्त हो सकता है जब हम भगवान के प्रती, विश्वास, प्यार और समर्पन करते हैं अध्याय तेरह, क्षेत्र, क्षेत्र, विभाग, योग इस अध्याय में भगवान हमें आत्मा और शरीर के बीच के अंतर की बात करते हैं हमारी आत्मा शरीर के परे है और हमें इसे समझना चाहिए। ये हमें सिखाती है कि हमारे शरीर से भी ज्यादा हमारी आत्मा ज्यादा असली है और हमें इसके साथ मिलकर जीना चाहिए। इस अध्याय से हमें ये ग्यान मिलता है कि कैसे हमारे कर्मों के परिणाम की रचना होत श्री क्रिष्ण हमें बताते हैं, यह शरीर एक क्षेत्र है, जैसे कि खेत एक क्षेत्र होता है, खेत में हम बीज़ बोते हैं और उसके सही समय पर फल होता है. इसी तरह हमारे जीवन में भी हम कर्म के बीज बोते हैं और उसका सही समय पर हमें फल मिलता है इसलिए शरीर को क्षेत्र कहा गया है इस क्षेत्र और क्षेत्रग्य के ज्यान को विभिन तरीकों से विद्वानों द्वारा व्याख्या किया गया है जिसमें पांच महाभूत, मन, बुध्धी, अहंकार और सभी इंद्रियां शामिल है साथ ही सुख, दुख, चेतना, शरीर, धैरे और विकार भी इसमें शामिल है श्री कृष्ण कहते हैं परम ज्ञान क्या होता है? इसका उत्तर मैं तुझे दूँगा मानव में कोई भी गुण हो, वो गर्व करने योग्य नहीं होता हमें किसी भी प्राणी को सताने का कोई अधिकार नहीं है हमें दूसरों के प्रतिक्षमा भाव रखना चाहिए हमें गुरु की सेवा करनी चाहिए हमारी मन और वाणी में सरलता होनी चाहिए हमारे मन और सभी इंद्रियों को पूरी तरह से नियंतरित होने चाहिए हमें खुद को किसी भी भावना में नहीं बहने देना चाहिए हमें संतान, जीवन साथी, घर और धन में मोह नहीं करना चाहिए हमें अच्छे और बुरे में समान भाव रखना चाहिए और ऐसे लोगों से दूरी बनानी चाहिए जो किसी के साथ स्वार्थपूर्ण होते हैं। हमें एकांतवास में अपने मन को शुद्ध करना चाहिए और हमें परमेश्वर में पूरी तरह समर्पित और ध्यान मग्न रहना चाहिए। हे अरजुन अब मैं तुझे परम ब्रह्म के बारे में कहूंगा जो सर्व व्यापी है। वो सब इंद्रियों के साथ भी इंद्रियों के बिना है और वो निर्गुण होकर भी सभी गुणों के साथ है। वो सभी सजीवों और निर्जीव में है, वो दूर भी है और पास में भी है, लेकिन फिर भी जानने में नहीं आता, वो है ब्रह्म की तरह जीवन उत्पन्न करता है, विश्नु की तरह पालन करता है और शंकर की तरह विनाश भी करता है, वो अलग-अलग कालों में होते हुए भी एक जैसा लगता है और एक ही काल में भी अलग-अलग तरह का होता है। ये माया का भी महा माया है, परम से भी परम है और सभी प्राणियों के साथ उनके हृदय में निवास करता है। परंतु इसके बाद भी ये जानने योग्य है कि हे अर्जुन। इस प्रकृति और पुरुष का भी कोई आरंभ नहीं है क्योंकि प्रेम और घ्रिणes और तीनों तरह के गुण, यतार्थ, सतर्ज और तम भी प्रकृति से ही आते हैं। कार्य और कार्यों को करने वाली इंद्रियां भी प्रकृति से ही उत्पन्न होती है। प्रकृती से जन्मा मनुष्य प्रकृती के ही गुणों को भोगता है और इन्ही गुणों के अनुसार ही उसका जन्म और मरण तय होता है इस तरह से जो भी मनुष्य पुरुष और प्रकृती के ग्यान को जानता है वो कर्म करता हुआ भी मुझे प्राप्त होता है और मुझ परमात्मा को हर मनुष्य अपने अलग अलग तरीके से पाता है। और जो मंदबुद्धी होते हैं वो तो इस ग्यान को सुनकर और मेरी प्रकृति को जानकर ही वो भी मृत्यूलोक से मुक्त हो जाते हैं। ये अध्याय हमें सिखाता है कि हमारे शरीर के बाहर हमारी आलसी, हम हमारी असली आत्मा है और हमें उसके साथ मिलकर रहना चाहिए। अध्याय 14 गुण त्रय विभाग योग अर्थात गुणों का महत्व। इस अध्याय में भगवान गुणों के बारे में बताते हैं सत्व, रजस और तामस के गुण। श्री कृष्ण कहते हैं हे अर्जुन अब मैं तुझे संसार के उन तीन गुणों के बारे में बताऊंगा जो आत्मा को शरीर से बांगते हैं और जिन्हें जानकर कोई भी मनुष्य मुझे पा सकता है। ये तीन गुण हैं सत्व गुण, रजो गुण और तमो गुण। सत्व गुण सभी गुणों में श्रेष और ये ज्ञान और सुख से जुड़ा होता है, कामना और आसक्ति से उत्पन्न होता है, जो कर्म और उसके फल में बनता है, रजोगुण मनुष्य को कर्म करवाता है और उसे अविचलित रहने नहीं देता, ये कामना और आसक्ति से उत्पन्न होता है, तमोगुण मनुष्य क उसे आलस्य और निंद्रा में बाधित करता है। ये तीन गुण मनुष्य की प्रवृत्ति को प्रभावित करते हैं। जिस प्रकार सत्व गुण बढ़ जाता है तो मन में शानती और ग्ञान बढ़ता हैं। वही समय रजो गुण को बढ़ाता है। जब रजोगुण बढ़ता है तो मन में लालच और स्वार्थ का आभास होता है और तब तमोगुण बढ़ता है तमोगुण में अंधकार होता है और व्यक्ति मनोबल के खोने का अनुभव कर सकता है ये तीन गुणों को वश में कर जो व्यक्ति इन तीन गुणों के बारे मे दोस्तों, ये तीनों गुण सभी के जीवन में महत्व पूर्ण है। अगर आप सकारात्मक परिणाम की कामना करके मेहनत कर रहे हैं, तो यह निश्चित नहीं है कि आपको खुसी होगी या आप दुखी हो गए। इसलिए इस अध्याय से हमें ये सीखने को मिलता है कि हमें सत गुण को विकसित करना चाहिए जो शान्ति और ग्यान का प्रतीक है, जिससे हमारे जीवन में आध्यात्मिक उन्नती होती है और समय समय पर हम अपने गुणों की परीक्षा करके उन्हें सुधार सकते हैं। अध्याय 15 पुरुशोत्तम योग इस अध्याय में भगवान हमे आत्मा की अम्रता के बारे में बताते हैं। हमारी आत्मा हमारे शरीर से बड़ी होती है। श्री कृष्ण कहते हैं कि हमारा आत्मा अविनाशी है और इस संसार में हमारे कर्म हमारे भविश्य को प्रभावित करते हैं। हमें इस बारे में जागरूक रहना चाहिए और ये स कि हमारे कर्मों के परिणाम हमारे अगले जन्म में हमें प्राप्त होते हैं। इसलिए हमें सत्वगुण, रजोगुण और तमोगुण को समझने और उनका संतुलन बनाए रखने का प्रयास करना चाहिए। आत्मा हमें मुक्ति की ओर ले जाती है और हमें अपने कर्मों को सावधानी से चुनना चाहिए ताकि हम सब कुछ सही दिशा में ले जा सके। इसी तरह से हम परम ब्रह्म की प्राप्ति कर सकते हैं और सभी व्यक्ति के अंतर नहित परमात्मा को पहचान सकते हैं। इस अध्याय से हमें ये सीखने को मिलता है कि हमें सत्व गुण को बढ़ाने का प्रयास करना चाहिए और अपने अंदर के तमोगुण और रजोगुण को कम करने का प्रयास करना चाहिए जिससे हम अपने जीवन में सफलता और आत्मा की मुक्ति की दिशा में आगे बढ़ इस अध्याय में भगवान हमें दैव्य और असुरी प्रकृती के बारे में बताते हैं। प्रमात्मा को याद करते हैं। और सुख दुख को समान भाव से सहते हैं। वे धर्म का पालन करते हैं। और दूसरों को कभी कष्ट नहीं पहुँचाते। उनमें अहंकार नहीं होता और वे सब को बराबर मानते हैं। और बुरे कर्म करते हैं। वे हमेशा मोह में रहते हैं। हमें समझना चाहिए कि दैव्य स्वभाव का पालन करके हम अपनी आत्मा को मुक्ति दिला सकते हैं। जबकि असुरी स्वभाव से हम मोह के बंधनों में भंस सकते हैं। इस अध्याय से हमें ये सीखने को मिलता है कि हमें दैव्य स्वभाव का पालन करना चाहिए। और आसुरी स्वभाव से बचना चाहिए। इस अध्याय से हमें ये भी सीखने को मिलता है कि हमें सात्विक्ता का अनुसरण करना चाहिए और आपसी सम्मान, धर्म और शांति की दिशा में अग्रसर होना चाहिए। राजस और तामस की ओर नहीं बढ़ना चाहिए क्योंकि ये हमें बंधनों में फसा सकते हैं। कि हमें अपने कर्मों को ईमानदारी से करना चाहिए और अपनी धार्णाओं में स्थिर रहना चाहिए। हमें भगवान के लिए आदर्ष बनना चाहिए और विश्वास से उनका पालन करना चाहिए। इससे हमारे जीवन में सुख, शान्ति और सफलता की प्राप्ती होती है। श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं, हे अर्जुन हमें कर्मों को सही तरीके से करना चाहिए और उन्हें इश्वर के लिए समर्पित करना चाहिए। श्रद्धा और हमारे पूर्व कर्म हमारे जीवन को पूर्ण बनाते हैं और हमें इश्वर के प्रती प्यार और आस्था का एहसास कराते हैं। इसलिए श्रद्धा से ही हम सपहलता को प्राप्ठ कर सकते हैं, और हमें हमारे कर्मों को इश्वर के लिए समर्पित करना चाहिए। हमें अपने जीवन में सच्ची और दिल से आस्था बनानी चाहिए, क्योंकि वो हमें आदर्श और आदर देती है, जो अंत्रत हमारे जीवन को संबारती है। अध्याए 18. मोक्ष सन्यास योग दोस्तों, इस अध्याए में हमें त्याग और सन्यास के बीच परसपर संबंधों के बारे में बताया गया है। और इसलिए ये अध्याए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि त्याग और सन्यास के रास्ते भी मोक्ष की प्राप्ति की जा सकती है। अब वो कैसे? चलिए, इस अध्याय में जानते हैं. वास्तव में त्याग और सन्यास एक ही है. इस पूरे गीता ग्रंथ का सार आपको इसी विचार में मिलेगा. इसलिए आपको इस अध्याय को ध्यान से सुनना चाहिए. अर्जुन ने सवाल किया, है कृष्णा, मुझे त्याग और सन्यास के बारे में जानना है. कृपा करके इसके बारे में बताइये. श्री कृष्णा ने कहा, हे अर्जुन, इस संसार में कुछ लोग कर्मों के फलों को छोड़ने को ही त्याग कहते हैं. और अगर कर्मों को ही दान वाले कर्म कभी भी नहीं त्यागना चाहिए। इसलिए अर्जुन अब तु मेरे से त्याग और सन्यास को अच्छी तरह से समझ। इन दोनों में सबसे पहले मैं त्याग के बारे में बताऊंगा और ये त्याग भी तीन तरह के होते हैं। सात्विक, राजस और तामस यग, तप और दान ये तीनों त्याग के योग ये नहीं हैं बलकि फल की इच्छा के बिना किया जाता है। यजन, तप और दान यही सात्विक त्याग कहे जाते हैं। मतलब जो शास्त्रों में दिया गया कर्म और धर्म है, जिसमें फल और आसकती नहीं है, उसको सात्विक त्याग कहा जाता है। किसी अन्य कारण के लिए अगर किसी कर्म का त्याग किया जाता है, तो उसे तामस त्याग कहते हैं। जो व्यक्ति किसी भी काम से ना तो प्रेम करता है और ना ही नफरत करता है, वही सच्चा त्यागी होता है। मनुष्य शरीर कितना भी प्रयास कर ले, वो फिर भी पूरी तरह से कर्म को छोड़ नहीं सकता, जैसे कि सांस लेना। इसलिए कर्मों के फलों को छोड़ देना ही सच्चा त्याग होता है, जो लोग कर्म फलों का त्याग इस संसार में नहीं करते, उनके कर्म फल मृत्यू के बाद भी उनका पीछा नहीं छोड़ते। इसलिए कर्मों के फलों को छोड़ देना ही सच्चा त्याग होता है, जो लोग कर्मों के फलों को छोड़ने का ये मार्ग नहीं चुनते, उनके कर्म फल मृत्यू के बाद भी उनके साथ रहते हैं, इसलिए हमें अंततह अपने कर्म के फल की कामना को त्याग देना चाहिए। दोस्तों अगर इस वीडियो से आपने कुछ भी सिखा हो तो कमेंट में जय श्री राधे कृष्णा अवश्य लिख दीजिए और वीडियो को लाइक और शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकॉन को अल पर सेलेक्ट कर लीजिए धन्यवा कर दो में दो पाता को अपितर को अपना को अपना है